तो दिवाली में आज हम बनाने जा रहे हैं फारसी पूड़ी, बहुत अच्छा नमकीन स्नैक्स हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने डेढ़ चम्मच के करीब कुटा हुआ काली मिर्च ले ली हूँ। डेढ़ चम्मच के करीब मैंने कुटा जीरा लिया है, भुना नहीं है, नॉर्मली कुटा हुआ है। एक बड़ा चम्मच भर के मैंने नमक लिया है स्वाद अनुसार। आधी चम्मच भर के मैंने हाथ से मसल कर अजवाइन ली है। एक चम्मच भर के मैंने हाथ से मसल कर कसूरी मेथी ली है। यहाँ मैं एक कप ऑयल ले लूँगी और ऑयल का मेज़रमेंट मैं आपको बताऊँगी कि कितना चाहिए है हमको। एक कटोरी का आप नाप बना लिए, मेज़रमेंट बना लीजिए। उसी कटोरी से मैंने डेढ़ कप गेहूँ का आटा लिया है और आधा कप मैंने मैदा लिया हुआ है। आप चाहें तो दोनों फिफ्टी फिफ्टी के रेशो में बना सकते हैं या सिर्फ आटे से या सिर्फ मैदे से बना सकते हैं। यहाँ मैं सारे मसालों को अच्छे से हाथ से मसल मसल कर एक साथ कर लूँगी और ये आटे को भी अब मैं सारा उसमें डालकर अच्छे से मिला दूँगी ताकि आटे में इस मसाले का अच्छे से टेस्ट आ जाए और जो मसाला है हर आटे के एक एक दाने में अच्छे से मिक्स हो जाए। अब मैं क्या करूँगी, इसमें ऑयल डालूँगी। ऑयल हमें इतना डालना है कि जो आटे हैं ना उसमें अच्छे से बाइंडिंग आ जाए। जैसे हम नमक पारे का या सलोनी का आटा बनाते हैं, ठीक बिल्कुल वैसा ही हमको बनाना है, या गुजियों का आटा बनाते हैं। तो यहाँ मैं मोयन अच्छे से करूँगी। मोयन अगर कम होगा ना तो मज़ा नहीं आएगा फारसी पूड़ी में, और ज़्यादा होगा तो वो तेल में बिखरने लगेगी। इसलिए परफेक्ट मेजरमेंट बहुत सही चीज़ें हैं। और मेजरमेंट आप ऐसे देख सकते हो कि जब आप देख सकते हो इस तरीके से आटा जब बांधे ना तो वो एकदम भुसभुसा होकर बंधने लगे। अब मैंने जिन कटोरी के नाप से आटा लिया था उसी कटोरी से मैं थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालूंगी और आखिर में आपको दिखाऊंगी कि कितना पानी यूज़ हुआ है। मैं एक कटोरी पानी ले रही हूँ और अब इस कटोरी से पानी डालना शुरू करती हूँ। आटा हमें बहुत ज़्यादा सख्त या बहुत ज़्यादा नरम नहीं बनाना है। नॉर्मल जैसा पूड़ी पराठों का आटा हम बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही आटा बनाएंगे। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया तरीके से ये आटा बनके तैयार हुआ है। और मैंने एक कटोरी भरकर पानी लिया था, लेकिन मेरा एक कटोरी तो पूरा पानी नहीं लगा है, क्योंकि ये डिपेंड करता है कि आप आटा कौन सा ले रहे हैं। हर आटे की जो कंसिस्टेंसी है पानी अब्जॉर्बेंट की वो अलग-अलग होती है। यहाँ पर मैंने एक कटोरी आटा लिया था तो इसमें से मेरा दो से तीन चम्मच पानी अभी भी बचा हुआ है, पूरा एक कटोरी पानी नहीं यूज़ हुआ। तो आप मान के चलिए दो कटोरी आटे में एक कटोरी के लगभग पानी लग जाता है। अब मैंने दस से पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रखा था आटे को। और अब मैं आ जाती हूँ, आज मैं आपको दो तरीके से बनाकर बताऊँगी फारसी पूड़ी। और देख सकते हैं एक रोटी बराबर के हमको पेड़े काट लेने हैं। इसमें परथन में कोई भी सूखा आटा आपको लगाने की ज़रूरत नहीं है। थोड़े थोड़े से दो से चार बूंद आप ऑयल ही लगाओगे ना, उसमें ही बहुत ही बेहतरीन ये बन के तैयार होती है, क्योंकि हमने मोयन अच्छा किया हुआ है। अब मैं एक पेड़ा ले लेती हूँ, इसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल लगाना है, आप देख सकते हैं किस तरीके से, और इसे एक रोटी के बराबर हमको बेल लेना है।
और बेलने के बाद आप ग्लास ले सकते हैं, कटोरी ले सकते हैं। मैंने एक प्लास्टिक का ढक्कन लूँगी और उससे ना इसको गोल गोल शेप्स में काट लूँगी। देखिए, और फिर इसमें थोड़े से चाकू मार दूँगी ताकि ये पूड़ियों की तरफ़ फूले ना। और फिर दूसरी तरीके के लिए मैंने फिर से एक पेड़ा लेना है, थोड़ा सा ऑयल लगाना है, इसे फिर से चपाती की तरह बेलना है। उस चपाती में पूरी तरीके से ऑयल लगा के इसको रोल बनाकर काट लेना है और फिर उसे दबा दबा के हल्का हल्का बेल लेना है। इससे होगा क्या, इससे फ़ारसी पूड़ी में बहुत अच्छी परतें आ जाएँगी। और आप देख सकते हैं कि मैंने इसी तरीके से ना दो तरीके से बना बना कर ये तैयार कर ली है। यहाँ पर कढ़ाई पर मैंने ऑयल ले लिया है। ऑयल बहुत थोड़ा लिया है, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं लेना है। हालाँकि ऑयल इसमें पीता नहीं है, जितना आप ऑयल लेंगे उतना ही आपका बचा भी रहेगा। मीडियम लो फ्लेम में हमको इसको लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक सेकना है और ज़्यादा तेज़ तेल होगा तो परतें नहीं निकलेंगी और ये जलने का डर रहेगा। कच्चा भी हमको नहीं रखना है, इसलिए लाइट गोल्डन होने तक हम इसे अच्छे से दबा दबा के चार से पाँच एक बार में ये अच्छे से निकल आएँगी। अगर आप कढ़ाई भर तेल लेते हैं तो काफ़ी सारी निकल आएँगी। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से मैं आपको फ्लेम भी दिखा देती हूँ, एकदम मीडियम लो पे है और ज़्यादा तो नहीं, इसे छः से सात मिनट लगते हैं एक बैच को सिकने में। और आप देख सकते हैं कितनी मस्त तरीके से ये मेरी लाइट गोल्डन ब्राउन होकर तैयार हो गई हैं। और आखिर में मैं आपको उसको तोड़ के टेक्सचर भी बताऊंगी कि कैसा टेक्सचर आया था। बहुत ही मस्त तरीके का टेक्सचर आया था, बहुत अच्छी परत वाली खस्ता फारसी पूड़ी बनी थी। और चाय के साथ इसका कोई जवाब ही नहीं, ठंड में शाम की चाय के साथ अगर एक एक पूड़ी भी मिल जाए तो क्या कहने। और आप इसे कम से कम पंद्रह से बीस दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं, तो ये काफ़ी अच्छा स्नैक है। हाँ, घर पे एक नमकीन स्नैक होना बहुत ज़रूरी होता है हमेशा चाय के साथ। और दिवाली में तो स्पेशली भाई जब इतना काम होता है, इतनी थकान होती है, तो ज़रूरी नहीं है कि हम बार बार गेस्ट आएँ तो कुछ किचन में कुक करने जाएं। तो ये सबसे बेस्ट नाश्ता है, आप ज़रूर ट्राई करिए। और ट्राई करने के बाद मुझे रेसिपी की आप फ़ोटो भेजिएगा, मैं अपने इंस्टाग्राम चैनल पे ज़रूर से आपको पोस्ट करूँगी। ये देखिए कितनी मस्त सिक के तैयार हुई है, एकदम खस्ता। आप इसे पापड़ी चाट में भी यूज़ कर सकते हो और डिफरेंट।